कॉंग्रेस की ओर से जैपर के विद्याधर नगा स्टेडिया में न्याय पत्र महासभा का आयोजन किया गया जिसमें कॉंग्रेस के राश्ट्रे अध्यक्ष मलेका अर्जन खडगे सोनिया गांधी और प्रयंगा गांधी शामिल हुई इस औरान कॉंग्रेस ने न्याय पत्र भी जारी किया वहीं कॉंग्रेस के पूर्वा अध्यक्ष और राजसभा सांसन सोनिया गांधी ने रैली को संबोधित करते हुए कहा कि वीरों और देश भक्तों के इस महान प्रदेश के प्रतिनिदी के तौर पर इस कारिक्रम में आपके बीच आकर मुझे आप अपार गर्व हो रहा है साथियों कभी हमारे महान पूर्वजों ने अपने कठिन संगर्ष के बल पर पर अंधीनता के अंधेरे में देश की स्वाधीनता के सूरे को खोजा और पाया था इतने वर्षों के बाद वो महान जोती कुछ मद्दिम पड़ गई है चारों और अन्याय का अंधिकार बढ़ा है हम सभी का संकल्प होना चाहिए कि हम इसके खिलाफ लड़ेंगे और न्याय की रोशनी खोजेंगे वहीं कॉंग्रेस अद्यक्ष मालिका अर्जन खडगे ने कहा कि प्येम मोदी ने हर सार दो करोड नौक्रियां देने की गैरंटी की थी तो पिछले साल दस साल में उन्हेंने बीस करोड नौक्रियां देनी चाहिए थी जो हमारी पांच न्याय गैरंटी है और उसके तहत 25 गैरंटी हमने आपको करके देने का वाइदा कर रहे हैं अगर हमारी सरकार आई निश्चित रूप से हम सभी गैरंटी को अमल में लाएंगे हम कभी जूट बोलने वालों में नहीं हैं जैसा कि मोदी जूट बोलते हैं और हर जगे जाते हैं कुछ ना कुछ नया जूट बोलके आते हैं उन्होंने कितने गैरंटी हम से पहले दिये हैं कौन सा गैरंटी उन्होंने लोकों को दिया है लोकों तक पहुंचा है मैं आप सबसे पूछना चाहता हूं पहला तो बहुत बड़ा गैरंटी युवाओं को दिया कौन सी गैरंटी युवाओं को कहा मैं हर साल दो दो करोड नुक्रिया दूंगा तो पांच साल में दस साल में बीस करोड नुक्रिया देना था मैं पूछता हूँ क्या वो बीस करोड नुक्रिया देश के इवाओं को मिला है अरे मोदी प्रदान मंत्री है वो कैसा जूट बोल सकता है आपको नुक्रिय मिली है इसलिए आप जूट बोल रहे है नहीं मिला तो मोदी जूट है क्या कॉंग्रेस पार्टी जूट है मोदी जूट है और दूसरी चीज़ मोदी ने यह कहा भार के देशों में कॉंग्रेस पार्टी के लोग काला धन रखा है वो काला धन लाकर मैं हर एक को पंद्रा पंद्रा लाग दूँगा दिया पंद्रा लाग अरे प्रजान मंत्री कैसा जूट बोलता है भई वो हमेशा और वो हमेशा यही कहते हैं हरिस्चंद्र के बाद महीं पैदा हुआ हूँ तो यह पंद्रा लाग भी आपको नहीं मिलें ठीक है छोड़ दीजिए और उन्होंने यह कहां किसानों के लिए उनकी आमदानी दुपट कर दूँगा उस किसानों की आमदाई दुपट हो गई है तीसरा चौता उन्होंने कहा कि MSP रेट हम बढ़ाएंगे किसानों के लिए क्या उन्होंने किया त्वीरों और देश्ट्वक्तों के इस महान प्रदेश के प्रतिनीदी के तौर पर इस कर्यक्राम में आज आप सब के बीच आकर मुझे अपार गर्व हो रहा है साथियों कभी हमारे महान पुर्वजों ने अपने कथिन संगर्ष के बलबूते परदीन्ता के गोर हंदेरे में देश की स्वादीन्ता के सूर्य को खोजा और पाया था इतने बर्सोबाद बमहान जोती कुछ मद्दीम पर गई है चारोर अन्याय का अंदकार बड़ा है हम सबी का संकल्प होना चाहिए कि हम इसके किलाफ लरेंगे न्याय की रोश्नी हो जाई रे